जी वेटा नेक्स्ट नुमेडिकल देखें, a balloon contains 1.2 meter cube air at 15 degree centigrade, find its volume at 40 degree centigrade, thermal coefficient of volume expansion of air is 3.67 multiplied by 10 is par minus 3 per Kelvin, जीक है, अब इसको समझें, इसमें उसने कहा है कि 50 degree centigrade पे balloon का volume कितना था 1.2, जीक है, अगर हम उसका temperature बढ़ाके 40 degree centigrade कर दें, तो जो बाद में उसका volume हो जाएगा, कितना volume हो जाएगा, अब change in volume नहीं, पूछा उसने कहा है कि final volume, final volume का मतलब है कि पूरा जो उसका total volume होगा, वो कितना होगा, वो हम इसमें find out करेंगे, तो सबसे पहले हम data लिखेंगे, ठीक है, इसने कहा है कि initial volume, initial volume को V naught से आप represent करेंगे, 1.2, और volume का इस से unit क्या होता है, meter cube, ठीक है, और दूसरा उसने कहा है कि initial temperature, जिसको T naught से रिपरसेंट करते हैं, वो कितना है, 15 degree centigrade, इसको जब हम फॉरण है, ये Kelvin में convert करेंगे, क्योंकि standard unit Kelvin है, प्लस 273 में कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा, 288 Kelvin, ठीक है, और जो बात का temperature है, उसको हम T से रिपरसेंट करते हैं, वो कितना होगा, 40 degree centigrade, उसमें क्या add कर देंगे, 273, तो ये हो जाएगा, 313 Kelvin, ठीक है, हमने temperature का convert कर लिया, और coefficient of volume expansion of air, ठीक ह है, वो कितना दिया होगा, volume expansion क्या होता है, coefficient beta से हम उसको reversion करते हैं, वो है, 3.67 multiplied by 10 raised to power minus 3 per Kelvin, ठीक है, ये हमने सारा data लिख लिए, अब आपने क्या चीज़ फाइन रोट करनी है, आपने final volume फाइन रोट करना है, V, ना कि delta V, delta V का मतलब है, कि उसमें change in length, मतलब ये आपके प बना लेते हैं, ठीक है, ये उसका क्या है, पहले का volume है, ठीक है, जब उसका हम temperature बढ़ाएंगे, तो वो थोड़ा सा उसमें क्या आ जाएगा, enhance आ जाएगा, तो जो बाद का volume है, हम वो final करेंगे, ना कि ये change in volume, change in volume है, delta V, ठीक है, कि इन दोनों में फर्क कितना है, फर्क न 1 प्लस बीटा, और साथ में हम क्या लिखते हैं, delta 3, ठीक है, अब V not कितना है, 1.2, और साथ में हम 1, बीटा क्या है, हमारे पास, 3.67, multiply by 10 raised to bar minus 3, ठीक है, और change in temperature आप देखें, ये change in temperature कितना है, 313, minus कर देंगे, 288, ठीक है, अब हम इसको आगे solve कर लेते हैं, जी बीटा, हम इसको आगे solve कर लेंगे, ये हमारे पास है, 1.2, ठीक है, 1 प्लस 3.67, multiply by 10 raised to bar minus 3, ठीक है, और 313, minus 288 करें, तो आपके पास answer आता है, 25, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हम 25 को multiply कर देंगे, 3.67 के साथ, 1.21 वैसे रहेगा, प्लस 3.67, multiply by 25, तो इसका answer आएगा, 91.75, 91.75, तो साथ में क्या बचा हमारे पास, multiply by 10 raised to bar minus 3, ठीक है, अब 91.75, multiply by 10 raised to bar minus 3, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 1.21, 1, as it आगया, प्लस, minus 3 का मतलब है, कि हम इसको move करके यहां लिख दें, 1, 2, और 3, अगर हम 0.91.75, multiply by 10 raised to bar 3, और यह minus 3 कर दें, ठीक है, calculation में असानी होगी इससे न, ठीक है, अब देखें, जब हम point, shift करते हैं, from right to left, तो क्या आता है, positive में आता है, ठीक है, अब हमने 1, 2, और अगर हम 0 आगे लगा दें, तो 3, 0.09, ठीक है, अब देखें, यह क्या बन गया, 10 raised to bar 3 साथ में बन गया, 0.09175, multiply by 10 raised to bar 3, ठीक है, अब 3 minus 3, यह दोनों क्या हो जाएंगे, 10 raised to bar 0, that is equal to 1, ठीक है, अब simply यह चीज़ हमारे पास क्या हो गई, 1 के equal हो गई, अब हमारे पास क्या चीज़ बची है, यह बची है, हम क्या कर देंगे, 1.2, ठीक है, जब हम इसमें add करेंगे, आएगा, 1.09175, ठीक है, अब हम इसको multiply करेंगे, 1.2 से हमारे पास answer आएगा, 1.3101 ठीक है, और volume हमने find out किया है, volume का इससे unit क्या होता है, मीटर क्यूब, ठीक है, तो आप इसको लिखेंगे के volume is equal to 1.3, राउंड ओफ करके, मीटर क्यूब, कि जो पहले volume कितना था, 1.2 था, जब उसका temperature increase हुआ, तो बाद मिसका जो total volume होगा हो, कितना हो जाएगा, 1.3 मीटर क्यूब,